दोस्तों, अब तक Ukraine और Russia के लड़ाई को लेकर जो खबर बाहर आ रहा था, उसमें ज्यादातर चर्चा इस बात को लेकर हो रहा था कि कैसे Russia के तरफ से Ukraine के अंदर मिसाइल से, एयरक्राफ्टों से और हेलीकॉप्टरों से हमला किया जा रहा है, जबकि जिन रशियन कैजुअलिटीज का खबर या फिर रशियन नुकसानों का खबर आ रहा था वो भी Ukraine के जमीन के अंदर Ukraine के डिफेंसेस के कारण ही हो रहा था। लड़ाई में शायद ही अब तक कोई ऐसा खबर आया जहाँ पे Ukraine की तरफ से कोई ऑफेंसिव का अंजाम दिया गया हो, पर अब खुल के आ रहा है कि Ukraine के द्वारा भी Russia के ऊपर हमला किया जा रहा है और हाल ही में Ukraine के Mi-24 हेलीकॉप्टरों के फ्लीट ने Russia के Belgorod शहर के ऊपर एक बड़ा हमला किया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे Ukraine के पुराने Mi-24 हेलीकॉप्टरों ने रशियन शहर के अंदर घुस के हमला करने में सफलता हासिल किया और क्यों Russia के एडवांस एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा इन्हें रोक पाना पॉसिबल नहीं हो पाया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Ukraine के Mi-24 attack हेलीकॉप्टरों के फ्लीटों के द्वारा रशियन शहर Belgorod के ऊपर बने हुए फ्यूल स्टोरेज के ऊपर हमला किया गया, जिससे ये फ्यूल स्टोरेज के अंदर भयंकर आग लगा है और एक तरीके से Russia के काफी नुकसान हुआ है। पर दोस्तों, ये नुकसान Russia के लिए एक बड़ा चिंता का विषय बन सकता है, क्योंकि Belgorod कोई Ukraine का शहर नहीं बल्कि Russia का शहर है और ये Ukraine के बॉर्डर से करीबन 50 किलोमीटर के दूरी में Russia के अंदर है। मतलब इस शहर के जो फ्यूल स्टोरेज के ऊपर हमले का दावा किया जा रहा है, उसमें हमला करने के लिए Ukraine को Russia के साथ लगे हुए बॉर्डर को क्रॉस करके Russia के एयर स्पेस के अंदर घुसना पड़ा। दूसरी तरफ आप सब लोगों को पता ही होगा कि Russia के पास एडवांस तरीन एयर डिफेंस सिस्टम है और ये जो Mi-24 helicopter है ये करीब करीब तीन दशक से चार दशक पुराना ऐसा Helicopter है जिसे एक तरीके से ऑब्सोलीट Helicopter भी कहा जा सकता है। पर इस दरमियान ना Russia के एयर डिफेंस सिस्टमों ने कुछ कर पाया और ना ही Russia इस हमले को रोक सका। मतलब इस हमले में चाहे बड़े नुकसान हो या फिर छोटा नुकसान, लेकिन ये Russia का एक बहुत बड़ा फेलियर था। दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये घटना असल में अप्रैल एक तारीख का है, जब Ukraine के Mi-24 हेलीकॉप्टरों के एक फ्लीट छुप के लंबी दूरी तय करने के बाद Russia के Belgorod शहर तक पहुंचा और वहां पे बने एक petroleum depot के ऊपर मिसाइलों से ताबड़तोड़ हमला करके वापस आया। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि इस मिशन के दरमियान Russia के एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा इन हेलीकॉप्टरों को डिटेक्ट करना भी संभव नहीं हो पाया। दोस्तों, हमले के बाद Russia के एयर डिफेंस सिस्टमों को लेकर कई तरीके के सवाल भी उठ रहा है, क्योंकि Russia के पास S three hundred, S four hundred, Pantsir जैसे नए जनरेशन के surface to air missile system और एयर डिफेंस सिस्टम तो है ही, साथ में Russia के पास स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को भी डिटेक्ट करने लायक radar सिस्टम्स है, जो कि आसानी से Mi-24 जैसे हेलीकॉप्टरों को डिटेक्ट कर सकता है, क्योंकि ना तो ये कोई नया जनरेशन का Helicopter है और ना ही ये कोई stealth Helicopter है। और दोस्तों, क्यों Russia के एयर डिफेंस सिस्टम इन पुराने हेलीकॉप्टरों को डिटेक्ट नहीं कर पाया, उसका जवाब देते हुए military expert Yuri Podolyaka की तरफ से जिन बातों का खुलासा किया गया वो काफी हैरान करने वाला था। और दोस्तों, ये खाली Russia के लिए चिंता का विषय नहीं बल्कि उन सभी देशों के लिए चिंता का विषय बन सकता है जो रशियन एयर डिफेंस सिस्टमों को बड़े मात्रा में इस्तेमाल करता है, जिनमें भारत भी शामिल है। Yuri Podolyaka के मुताबिक ये जो Russia के एयर डिफेंस सिस्टम में इस्तेमाल होने वाले रडार्स है, ये लो फ्लाइंग ऑब्जेक्टों को डिटेक्ट करने में इतना अधिक सक्षम नहीं है और Belgorod जैसे रीजन में तो इन रडारों के लिए कम ऊंचाई में उड़ने वाले Helicopter या एयरक्राफ्टों को डिटेक्ट करना काफी मुश्किल है, क्योंकि Belgorod पहाड़ी एरिया है और चारों तरफ से पहाड़ से घिरा हुआ है, जहां पे इन हेलीकॉप्टरों को नेचुरल ऑब्स्टेकल्स मिल जाता है जो Helicopter और radar के बीच में एक ऐसा बाधा बन सकता है जिससे Helicopter अपने आप को आसानी से छुपा भी सकता है। दोस्तों Podolyaka का मानना है कि ये जो Helicopter है ये Russia और Ukraine के बॉर्डर में स्थित ऐसे क्षेत्र से उड़ान भरा होगा जिसके ऊपर Ukraine के आर्म फोर्सेस का कंट्रोल हो। इवन ये खार्किव के नॉर्थ वेस्ट से ही Russia के क्षेत्र के अंदर प्रवेश किया होगा, जहां से कि एम्बुश साइट केवल मात्र 40 किलोमीटर के डिस्टेंस में है और इतने डिस्टेंस को कवर करने के लिए हेलीकॉप्टरों को केवल मात्र 8 मिनट का समय लगा होगा। और दोस्तों उनका ये भी कहना था कि इतने कम समय में संपूर्ण मिशन को अंजाम दिया गया होगा कि Helicopter आसानी से इतने कम समय तक लो फ्लाइट भी ले सकता है और 8 मिनट तक राडारों के सामने अपने आप को इनविजिबल भी रख सकता है। जबकि उनके तरफ से जो और एक आर्गुमेंट दिया जा रहा है वो भी इसके पीछे एक बड़ा कारण हो सकता है। Podolyaka का मानना है कि फिलहाल लड़ाई शुरू होने के बाद से इस एरिया में हेलीकॉप्टरों के आना जाना काफी कॉमन है। टोटल एयर ट्रैफिक में पूरे दिन में कई Helicopter इधर उधर हो रहा है और दोस्तों ये जो Mi-24 helicopter है ये दोनों देशों के बेड़े में ही कॉमन है। मतलब Russia भी इन्हीं हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल Ukraine के अंदर हमले के लिए कर रहा है और Ukraine भी इन्हीं हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके Russia के ऊपर हमला किया। दूसरी तरफ ऐसे में सेम टाइप के हेलीकॉप्टरों को राडारों के द्वारा पहचान पाना लगभग नामुमकिन है। मतलब radar हेलीकॉप्टरों को तो पहचान सकता है लेकिन ये नहीं बता सकता है कि कौन सा Mi-24 helicopter Ukrainian बेड़े का है और कौन सा रशियन बेड़े का है, जिससे कि एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को लगा होगा कि ये जो Helicopter है ये असल में रशियन बेड़े का Helicopter है जो कि Ukraine के अंदर मिशन को अंजाम देके वापस आ रहा है। जबकि अब तक ऐसा कोई भी घटना नहीं हुआ जहां पे Ukraine के कोई Helicopter बॉर्डर को क्रॉस करके Russia के ऊपर हमला किया हो। इस वजह से अगर किसी को थोड़ा बहुत डाउट हुआ भी होगा तब भी उनके मन में ये नहीं लगा होगा कि Ukraine के बेड़े के Helicopter इतना दूर तक अंदर आके हमला करने का कोई हिमाकत कर सकेगा। और दोस्तों किसी भी मिशन के लिए एलिमेंट ऑफ सरप्राइज काफी अधिक महत्वपूर्ण होता है और यहाँ पे Ukraine के द्वारा इस मिशन में एलिमेंट ऑफ सरप्राइज को ही केंद्र बिंदु बनाया गया। जबकि दोस्तों साथ ही साथ ये भी सवाल उठता है कि Russia के जो एयर डिफेंस सिस्टम्स है वो क्यों Ukraine के इन हेलीकॉप्टरों को मार नहीं गिरा पाया। दोस्तों मिस्टर Podolyaka का कहना है कि असल में इस तरीके के लड़ाई के सिचुएशन में लॉन्ग रेंज के जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो इतना कारगर नहीं है। एग्जाम्पल के रूप में उनके तरफ से बताया गया कि कैसे अब तक जितने भी Russia के हेलीकॉप्टरों को Ukraine के द्वारा मार गिराया गया सभी मैन पोर्टेबल शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा ही मार गिराया गया, ना कि इसमें बक और S-300 जैसे मिसाइल का इस्तेमाल हुआ। दूसरी तरफ Russia के Helicopter सबसे अधिक तब मार गिराया गया था जब Russia के पैराट्रूपर्स की तरफ से गोस्टोमेल एयरपोर्ट को कब्जा किया जा रहा था। उस दरमियान एक Mi-52 helicopter को जहां पे मार गिराया गया तो वहीं पे दूसरे Helicopter को बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त किया गया था, क्योंकि उस समय यूक्रेनियन ट्रूप्स को पता था कि इस रूट से रशियन Helicopter आएगा और उनके द्वारा इंतजार किया गया जब तक ये Helicopter मिसाइल के रेंज में न आए। मतलब जितने भी घटना में Russia के हेलीकॉप्टरों को मार गिराया गया था वहां पे एलिमेंट ऑफ सरप्राइज बिल्कुल ही नहीं था। जबकि Ukraine के Mi-24 हेलीकॉप्टरों के मामले में एलिमेंट ऑफ सरप्राइज इतना था कि रशिया को पता ही नहीं चला कि यहाँ से कोई हमला भी हो सकता है। जबकि एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि ऐसा घटना शायद ही दोबारा और हो सकेगा, क्योंकि इस बार रशिया को पता चल गया है कि Ukraine के तरफ से भी हमला किया सकता है। और दूसरी तरफ जब ये Mi-24 हेलीकॉप्टरों के द्वारा रशिया के ऊपर हमला करने के लिए मिशन को अंजाम दिया गया, तब अगर हवा में कोई अर्ली वार्निंग कंट्रोल एयरक्राफ्ट होता तो एक्सपर्ट का मानना है कि ऑब्वियसली एक या दो हेलीकॉप्टर को तो डिटेक्ट जरूर कर लिया गया होता। इवन दोस्तों, Belgorod और उसके आसपास के आसमान में हमेशा ही रशियन फाइटर एयरक्राफ्ट गश्त लगाता रहता है, लेकिन उन एयरक्राफ्टों के लिए भी ऐसे हमलों को रोक पाना इसीलिए मुश्किल है क्योंकि उन एयरक्राफ्टों को जब तक डायरेक्शन नहीं मिलता है तब तक ऐसे लो फ्लाइंग हेलीकॉप्टरों के ऊपर हमला करना उन एयरक्राफ्टों के बस में नहीं होता है। दूसरी तरफ दोस्तों, उन एयरक्राफ्टों के द्वारा भी ये जान पाना मुश्किल है कि ये जो Mi-24 helicopter था वो रशिया के था या फिर Ukraine का। पर अब एक्सपर्ट का कहना है कि रशिया के तरफ से ऑब्वियसली इस घटना के बाद सीख लेते हुए कोई ऐसा बंदोबस्त जरूर कर लिया गया होगा जो कि भविष्य में इस तरीके किसी भी अन्य घटना को रोक सके। पर दोस्तों, रशिया की तरफ से इस तरीके की किसी भी हमले को अब रोकने के लिए ऑब्वियसली तैयारी कर लिया गया होगा, लेकिन ये अब रशिया के लिए खाली बड़ा चिंता का विषय नहीं बल्कि उन सभी देशों के लिए एक चिंता का विषय है जो रशिया के एयर डिफेंस सिस्टमों का इस्तेमाल कर रहा है। खास करके भारत जैसे देशों के लिए चिंता का विषय अधिक है क्योंकि भारत के बेड़े में अधिकतम सोवियत और रशियन हथियार है। इसमें एयर डिफेंस सिस्टम से लेके एयर डिफेंस radar तक शामिल है। और भारत और चाइना के बॉर्डर को अगर देखा जाए तो ये भी पहाड़ी एरिया से भरा हुआ है, मतलब इस एरिया में भी अगर लो फ्लाइंग हेलीकॉप्टर प्रवेश करता है तो इन रडारों के द्वारा इसे डिटेक्ट कर पाना मुश्किल हो सकता है। मतलब लड़ाई जैसे सिचुएशन में भारत को हमेशा ही बॉर्डर में अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्टों के तैनाती आवश्यक होगा ताकि इस तरीके किसी भी कार्रवाई को रोका जा सके। दूसरी तरफ अगर भारत के अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्टों के बेड़े को देखा जाए तो इसमें काफी कम संख्या के एयरक्राफ्ट होने के कारण भारत को अभी से ही अपने तैयारी को मजबूत करना चाहिए और बेड़े में बड़े मात्रा में ऐसे एयरक्राफ्टों को शामिल करना चाहिए जो इस तरीके के हमले को प्रिवेंट भी कर सके और दुश्मन को भी ये मैसेज दे सके कि इस तरीके का कोई भी एडवेंचर करना उसके लिए घातक होगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।